नमस्कार, khabar4u के लोकसभा परिचर्चा में आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं रूपेश राय जी और हम लोग चर्चा कर रहे हैं आंवला सीट के बारे में। तो बहुत बहुत स्वागत है रूपेश जी और चलते हैं आज के परिचर्चा में और आपसे जानते हैं कि क्या है आंवला सीट का गणित, कौन वहां मजबूत है इस बार 2024 के loksabha chunav में। बहुत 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 स्वागत है।
धन्यवाद राजेश जी, khabar4u के आपके दर्शकों को भी सादर प्रणाम। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आंवला सीट दो जिलों से मिलकर बना हुआ यह सीट है, बरेली और बदायूं, जिसमें बरेली के तीन और बदायूं के दो विधानसभा क्षेत्र इसमें आते हैं। आंवला सीट की एक विशेष पहचान है कि जब ये पहली बार लोकसभा क्षेत्र के रूप में इसको परिमार्जित किया गया तो इस पहला जो यहाँ से चुनाव में जो जीते थे वो विश्व हिंदू सब महासभा के कैंडिडेट यहाँ से जीते थे। उसके अलावा यहाँ पर जो महत्वपूर्ण लोग जीत चुके हैं उसमें से है मेनका गांधी हैं, एक बार यहाँ पर जेडीयू का भी कैंडिडेट यहाँ पर चुनाव जीत चुके हैं। फिलहाल यहाँ से धर्मेंद्र कश्यप जो कि पूर्व में भी सांसद रहे हैं, उनका टिकट यहाँ से रिपीट किया गया है और सपा के तरफ से जो एनडीए अलायंस के उम्मीदवार हैं वो है नीरज मौर्य। और इस बार 2024 में मुख्य मुकाबला इन दोनों के बीच में है, सपा वर्सेस bjp की तरफ से। जहां तक अगर चुनाव यहाँ के जातीय समीकरण की अगर बात करें तो यहाँ पर मुस्लिम, यादव, कश्यप, मौर्य और ठाकुर मुख्य रूप से यहाँ पर एक सिग्निफिकेंट अमाउंट में यहाँ पर इनकी संख्या है और यही यहाँ के चुनाव की दशा और दिशा को निर्धारित करते हैं। क्षेत्रीय अगर जानकारों को मा-, माने, अगर वहाँ के जो लोकल पत्रकारों की माने तो सारे के सारे कॉम्बिनेशन फाइनली जाकर के यादव और मुस्लिम पर रुक जाता है और यादव और मुस्लिम का झुकाव जिस तरफ होता है वो यहाँ से विजयी होता है या बहुत ज़्यादा टक्कर में रहता है। और इस बात, इस विश्लेषण से ये बात बिल्कुल क्लियर है कि ये वाला पक्ष कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के पक्ष में या इंडिया अलायंस के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। लेकिन जैसा कि अन्य सीटों पर भी होता है, इस सीट पर भी रिवर्स पोलराइजेशन होता है और कश्यप, मौर्य जो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट अमाउंट में हैं और ठाकुर भी साथ में है, ये लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ ये इस समाज का मत ज़्यादा प्राप्त होता है और भारतीय जनता पार्टी पिछले दो बार से यहाँ से जीतती आ रही है। जैसा मैंने पहले बताया, यहाँ पर एक बार मेनका गांधी भी जीत चुकी हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। 2004 में एक जेडीयू के भी कैंडिडेट यहाँ पर एनडीए के तहत गठबंधन में आया था, तो यहाँ से जीत चुके हैं। जी राजेश जी।
2019-2014 आंकड़ों की अगर बात करें रुपेश जी, तो क्या स्थिति थी इस क्षेत्र की?
जी, अगर देखिए, अगर मैं 2019 की अगर आंकड़ों की बात करें तो बीजेपी यहाँ पर इक्यावन परसेंट का वोट पाया था, जबकि वहाँ पर पिछली बार सपा और बसपा के गठबंधन के तहत ये सीट आई थी और बसपा के यहाँ से उम्मीदवार रुचि वीरा, जो कि इस बार सपा के उम्मीदवार और मुरादाबाद से लड़ रही हैं, पिछली बार बसपा से यहाँ से लड़ी थी और चार लाख तेईस हजार वोट, लगभग लगभग चालीस प्रतिशत वोट यहाँ से मिले थी और उस समय आईएनसी कांग्रेस अलग लड़ी थी, जिसके खाते में लगभग लगभग छह परसेंट का वोट गया था। तो अगर इस बार सारे अगर विपक्षी के गठबंधन को भी मिला लिया जाए 2019 के चुनाव के परिणाम की बात करें तो, तो भी बीजेपी के ये से लगभग पाँच प्रतिशत वोट का कम होना पाया जाता है। लेकिन इस बार समीकरण अलग है, सपा और बसपा दोनों अलग-अलग लड़ रहे हैं। तो अगर पिछली बार के समीकरण बात की बात किया जाए या 2014 की बात किया जाए, उसके हिसाब से देखा जाए तो इस समय भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूत है। फिर भी मैं आपको 2014 का भी अगर आंकड़ा आपको बताना चाहूँ तो 2014 में यहाँ से भारतीय जनता पार्टी को इकतालीस परसेंट वोट मिले थे। उस समय सपा और बसपा अलग-अलग लड़ी थी, तो सपा को लगभग सत्ताईस परसेंट और बसपा को लगभग बीस परसेंट यहाँ पर वोट मिले थे। तो 2014 की अगर बात की जाए और दोनों विपक्षी पार्टियां क्लब कर दी जाए तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के वोट से ज्यादा होता है। लेकिन यह सिर्फ अर्थमेटिक है, जब ये चुनाव होते हैं तो कहीं ना कहीं केमिस्ट्री बन जाता है और केमिस्ट्री सिर्फ अर्थमेटिक नहीं होता है। तो डायरेक्ट यहाँ पर वोट नहीं जुड़ता है सपा और बसपा का, और इस तरीके से बीजेपी का यहाँ पर अपर एज है। अभी वर्तमान में जो भी वहाँ से समीकरण बन रहे हैं या जो आप लोकल न्यूज पढ़िएगा वहाँ से या लोकल लोगों से बात कीजिएगा तो टक्कर तो कांटे की है, लेकिन कहीं ना कहीं एक अपर एज भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। क्योंकि यहाँ के जो कैंडिडेट हैं बीजेपी के धर्मेंद्र कश्यप, वो बहुत ही जुझारू कैंडिडेट हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये माना जाता है कि ये सीट भाजपा के लिए कहीं ना कहीं सुरक्षित है, लेकिन फाइनल डिसीजन चार तारीख को ही आपको मिल पाएगा जब ये मतपेटियां।